तो गोदरा कांड और गुजरात रायट्स की उननीसवी सालगेरा पर आज आईए डिसकस करते हैं कि इस इंडियन हिस्ट्री के डार्क चैप्टर को कवर करते हुए किस तरह से मेंस्ट्रीम लेगेसी मीडिया और एक्टिविस और इंटिलेक्चुल्स ने पूरी तरह से अपन बहुत स्वागत है आज मुझसे जुड़ने के लिए और आज के इस एपिसोड को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद तो शायद आपको याद होगा कि 27 फरवरी 2002 को 59 इनसेंट कार सेवक्स को सावरमती एक्सप्रेस में जिन्दा जला दिया गया था इसके गुजरात की हिंदू पॉपिलेशन में काफी गुसा जागा और उनफॉचनेटली उसके बाद गुजरात में काफी वाइट स्प्रेड रायट्स हुए जिसमें की एक हजार से जादा लोगों की जाने गई थी तो ओवियसली गोधरा कांड और गुजरात में जो रायट्स ह जिससे भारतीय मीडिया की और इंटेलेक्शोल सी क्रेडिबिलिटी बरबाद हुई है वो है किस तरीके से गुजरात को कवर किया गया था। में बिहार के भागलपूर में जो रायट्स हुए थे उसमें गुजरात से भी जादा मुस्लिम्स मारे गए थे लेकिन भागलपूर के बारे में हार्डली कोई डिसकशन होता है पिछले कुछ सालों में हमने वेस्ट बेंगॉल में इतने सारे रिलिजिस क्लैशे और और जिस्टिस से जादा जिस पुलिटिकल पार्टी को वो पसंद नहीं करते थे उस पुलिटिकल पार्टी को अटैक करने में जादा इंटरस्ट था मैं आपको एक छोटा सा एक्जामपल देता हूँ हमने जाकिया जाफरी का नाम सुना है आपने अहसान जाफरी का नाम सुना है आपने जाहिरा शेक का नाम सुना है आपने खुतुब अदिन अंसारी का नाम सुना है इन सब लोगों के नाम गुजरात राइट्स के बाद निकल कर काफी फेमस हुए थे लेकिन क्या आप उन 59 में से एक भी कारसेवक का नाम बता सकते हैं मुझे? सोचने वाली बात है दूसरा तरीका जिससे मीडिया ने अपनी क्रेडिबिलिटी डिस्टॉई की थी किस तरह से उन्होंने मोधी को और हिंदू कम्यूटी को टार्गेट किया था गुजरात राइट्स के बाद मोधी को लोवर कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक घसीटा गया था सुप्रीम कोर्ट ने उसके उपर दो स्पेशल इन्वेस्टिकेटिव टीम्स भी बिठाई थी जिन्होंने काफी लंबे समय तक मोधी को गुजरात राइट्स के बारे में इंटरगेट किया था बाकी जितने भी राइट्स हुएं हैं इंडिया में उसमें किसी राइट्स में इस तरह से कौर्ट केसिज नहीं फाइल किये गए है limits जो sitting chief ministers थे उनको इस तरह से interrogate और question नहीं किया गया है कश्मीर में जिन कश्मीरी terrorists ने दिन दहाडे सैंक्डों हिंदू का खून किया था उनके ओपर hardly कोई court cases लगाए गये थे उनके sitting chief minister को hardly इस तरह से बिठा कर interrogate किया गया था और investigation के बाद Supreme Court ने नरेंदर मोदी को गुजरात केस में clean shit दी थी उसके बाद जो special investigative teams थी उन्होंने भी कहा कि मोदी को इन violence से जोडने का कोई भी evidence हमारे पास मौजूद नहीं है अभी तो हमें और सलील होना है लेकिन हमारी media को और हमारे बावसीर कुमार ये कहते हैं जो दंगाई होते हैं वो दंगाई होते हैं ना तो उन्हें हिंदू मजभब से कोई मतलब होता है ना उन्हें Muslim मजभब से कोई मतलब होता है लेकिन दूसरी तरफ media ने ताबर तोड़ कोशिश की कि गुजरात riots को एक हिंदुत्वा पॉग्रम की तरह दिखाया जा सकी इंडिया में ये पॉग्रम शब्द 2002 के बाद काफी famous हो गया क्योंकि पॉग्रम का मतलब होता है कि सिरफ एक तरफ से एक community के उपर violence की गई है और पॉग्रम्स आर अल्वेज state sponsored लेकिन unfortunately for the media around 254 Hindus भी इन गुजरात riots पे मारे गए थे तो उनका तो पॉग्रम का ये propaganda ही नीचे गिर जाता है लेकिन फिर भी उन्होंने कोशिश करना नहीं छोड़ा क्योंकि media को पता था कि देखे भई ये एक golden opportunity है moody को और bjp को destroy करने का और hindu community का नाम खराब करने का हमारे एक senior journalist ने कहा है ना we entered parliament within five minutes of our centering we heard gunshots it was a great day you know we are like vultures we feed on on these moment तो भई ये vultures कैसे operate करते हैं सबसे पहले कि भई जो भी hindu के खिलाफ हिंसा हुई है उसको पूरी तरह से white wash किया जाए media ने और intellectuals ने खूब कोशिश की के कार सेवकों का जो murder हुआ है उसके लिए कार सेवकों को खुद ब्लेम किया जाए अरुंधती रोजी का ये कमाल का explanation ज़रा सुन लीजिए अरे बाबरी तूटी है 1992 में तो ये कार सेवक उसको तोड़ के 2002 में कैसे वहाँ पस आ रहे है टाइम मशीन है क्या उनके पास बैक टू दे फूचर वाली गाड़ी है क्या उनके पास एक तरफ तो मीडिया ने कार सेवकों के murder को कार सेवकों के उपर ब्लेम करने की कोशिश की दूसरी तरफ यही मीडिया है जो उसामा बेन लादेन को एक loving father बोलती है जो अबुबकर अल-बगदादी को एक austere religious scholar बोलती है जो कि कश्मीरी टेरिस्टों को math teacher और teacher के बेटे बोलती है लेकिन unfortunately ये जो थियोरी है के कार सेवकों ने अपने आपको ही आग लगा दी इस थियोरी में ज़्यादा दम नहीं था तो 2004 में जब UPA जीत कर सेंटर में पावर में आए तब Railways Minister लालू प्रसाद यादव ने एक UC Banergy पैनल बिठाया जिसने फिर इस गोधरा कांड को investigate किया और investigation के बाद उन्होंने यही कहा कि हाँ भई कार सेवकों ने ही अपने आपको आग लगा दिया था लेकिन UC Banergy पैनल के इस findings के बाद गुजराथ High Court ने तुरंट कहा कि ये पैनल जो है illegal है और गलत facts का इस्तिमाल कर रहा है गुजराथ High Court ने कहा कि ये पैनल जो है ये facts को disregard कर रहा है और इस पैनल को political power का misuse करके गलत intentions के साथ बनाया गया है उसके उपर से पिछले कुछ सालों में कई लोगों को गोधरा कांड में चार्ज करके arrest भी किया गया है लेकिन जाने भी दो यारो movie में जिस तरह से लोग एक dead body को जिन्दा दिखाने की कोशिश कर रहे थे उसी तरह से कार सेवकों ने अपने आपको खुद आग लगा दी इस पूरी तरह से debunked narrative को जिन्दा रखने के लिए फिर भी मीडिया काफी कोशिश करती रही BBC और New York Times जैसे बड़े बड़े organizations ने 2016 और 2017 में इस UC Banerjee Report को quote करके conspiracy theories फैलाने की कोशिश की जा रही थी और मीडिया, intellectuals और activists के थूँ इस sustained propaganda campaign का आज result ये है कि इंडिया में actually कुछ लोग हैं जो ये मानते हैं कि गोधरा train burning BJP और RSS ने करवाई थी यहां तक की Supreme Court ने जो special investigative team बिठाई थी मोधी को interrogate करने के लिए जब special investigative team ने मोधी के खिलाफ कोई evidence नहीं पाया तो उस team को media और activists attack करने लगे RK Raghavan जो sit के head हुआ करते थे मोधी को interrogate करते के समय उन्होंने अपनी autobiography में ये लिखा है कि media और activists ने petitions लगाए उनके खिलाफ उनको personally attack किया गया उन्होंने तो कहा कि उन्होंने ये भी सुना था कि central government उस समय पर उनके phone को tap कर रही थी तो in a nutshell अपने propaganda को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने सारी evidence को disregard करके ignore करके बीजेपी और हिंदू community का नाम खराब करने की कोशिश की और तीसरा तरीका जिससे इन्होंने अपनी credibility को बरबाद किया वो था घलत लोगों को hero बनाने की कोशिश करके 2002 के riots के बाद मीडिया ने और intellectuals ने खूब कोशिश की तीस्ता सीतलवाड को एक human rights champion की तरह प्रिजेंट करनेगी क्योंकि तीस्ता सीतलवाड ने कहा था कि भई मेरे पास मोदी के खिलाफ बहुत सारी evidence है और मैंने बहुत सारे witnesses जमा किये हैं जो कि हमें ये बताएंगे कि भई मोदी का direct heart था गुजरात riots को करवाने में ये सब चीजे बोल के तीस्ता सीतलवाड जी ने काफी funding भी जमा की अपनी organization के लिए लेकिन बाद में हमें क्या पता चला कि इन मैडम का अपना खुद का ही agenda था यास्मीन बानूशेख जो की एक prime witness थी तीस्ता सीतलवाड की और उन्होंने पाया कि तीस्ता सीतलवाड ने कई witnesses को कहा था कोर्ट में जाकर जूट बोलने के लिए और उन्होंने कई सारी मन घणंत कहानिया भी मनाई थी सिरफ मोधी government का नाम खराब करने के लिए यहां तक की रईस खान जो की तीस्ता सीतलवाड के NGO के एक worker हुआ करते थे उन्होंने भी तीस्ता सीतलवाड के ओपर आरोप लगाया है कि उन्होंने witness tampering की है और witnesses को कहा है कोर्ट में जाकर जूट बोलने के लिए उसके उपर से उनके उपर जो funds इन्होंने कठा किये थे अलग अलग जगहों से उन funds को भी misappropriate करने के आरोप लगाये गए हैं और आज ये madam एक नमबर की joke बन चुकी है पूरी तरह से ये discredit हो रखी है लेकिन उसके बावजूद ये जो टैक्टिक है ये लोगों ने छोड़ा नहीं है आपको याद होगा CAA के समय पर भी मीडिया ने और intellectuals ने खूब कोशिश की थी कि शर्जील इमाम जैसे लोगों को और जामिया की शीरोज को एंटाइ CAA प्रोटेस का हीरो बना दिया जाए लेकिन बाद में क्या पता चला कि ये लोग तो भाई ये एक नमबर के जिहादी हैं कर्वाली बेस्ती अभी फार्मर्स प्रोटेस के समय पर भी योगेंदर यादव जैसे लोगों को फार्मर्स प्रोटेस का हीरो बनाने की कोशिश की जा रही है उसके उपर से पोईटिक जस्टिस फाउंडेशन जैसी ओगनाईजेशन का इस्तेमाल किया जा रहा है farmers protest को support करने के लिए toolkit बनाने के लिए तो पिछले वीडियो में मैंने कहा था ना कि insanity का definition होता है कि आप वही गलती बार-बार दोहराते रहिए लेकिन दूसरी results expect कीजिए तो at the end of the day भारत की जो आज public है वो media से intellectual से activist से इसलिए नफरत नहीं करती क्योंकि वो अचानक से को और अपने personal vendetta को रखा है तो आज गुजरात रायट्स के 19 साल की anniversary पर हमें गुजरात में जिन बेगुनाह लोगों की जाने गई है उन सब को याद करना चाहिए और हमें कसम खानी चाहिए कि सारी political parties के उपर हम ये pressure बनाएंगे कि एक strong law and order system को आप अपने manifesto में डालिए और implement कीजिए और अपने आप से ये भी कसम खाईए कि अगर आपको mainstream media से चिड़ है legacy media से चिड़ है इन intellectuals और activist से चिड़ है तो फिर आप एक alternative media और commentary ecosystem को support करें ताकि वो एक strong ecosystem बने और इस legacy media से और activist से जम कर मुकाबला कर सके और मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आपका personally media से intellectual से विश्वास कब उठा नीचे comment section में मुझे जरूर बताए अगर आपको आज का episode पसंद आयो तो प्लीज आज के episode को एक like दे एक thumbs up दे इससे मेरी बहुत मदद होती है इससे अगर आपको ये शो वैल्यूबल लगा अगर आपको ये एपिसोड वैल्यूबल लगा तो प्लीज इस एपिसोड को जितना हो सकता है share करें इससे मेरी भी मदद होती है और इससे सच को फैलने में भी मदद होती है अगर आपको शाम شर्मा शोपसंद है तो प्लीज शाम शर्मा शो को pedestrian पर करें शाम बल्कुल उनत बूलएगा और हमारे यहाँ और यहां और भी episodes हैं जरा इनको भी जाकर देखिए आपको जरूर पसंद आएंगे मैं आपको अगले episodes में मिलूँगा और तब तक स्वस्त रहें, सुखी रहें और फिर मिलेंगे